Hello everyone, welcome to my channel. Internet के बिना या सूर्य की रोशनी के बिना क्या हमारा जीवन आज के युग में संभव है? बहुत मुश्किल होगा, मुश्किल ही नहीं, मैं तो कहूँगी नामुमकिन है कि बिना इंटरनेट के, बिना वाईफाई के आज इंसान एक पल भी गुजार ले। क्योंकि यदि नेटवर्क एरर आता है तो इंसान आज परेशान हो जा रहा है, क्योंकि उसकी पूरी दुनिया सिमट कर रह गई है मोबाइल में। और मोबाइल में यदि वाईफाई कनेक्शन ना हो, लैपटॉप जो कि लोग रास्ते में अपने साथ कैरी करते हैं, टैबलेट्स जो कि रास्ते में कैरी करते हैं, क्योंकि बिजिएस्ट लाइफ आज इंसान की हो गई है, तो इतनी बिजी लाइफ में आज इंसान रास्ते पर चलते हुए ऑटो रिक्शा में बैठकर, ट्रेन पर बैठकर, अपनी गाड़ी में भी काम करता रहता है। यानी उसे लगता है कि बिना वाईफाई के उसका जीवन अधूरा है। ऐसे माहौल में <clears throat> यदि अच्युतानंद के द्वारा लिखी गई भविष्यवाणी सत्य हो जाए तो क्या इसकी पॉसिबिलिटी 2023 के लिए बनती है? क्योंकि उन्होंने बहुत सारी भविष्यवाणियाँ Kalyug के लिए जो भविष्य मालिका में लिखी थी या जो बतलाई थी, आज के युग में उसमें से काफ़ी सारे predictions मैं सत्य होता हुआ देखती हूँ। लेकिन साथ ही एक बात और है कि उन्होंने जो कुछ लिखा उन बातों को तोड़कर मरोड़कर र्यूमर बनाकर लोगों के जीवन में एक पैनिक कंडीशन लाने की कोशिश की जा रही है आज के माहौल में। तो आज मैंने एक छोटा सा टॉपिक उनके prediction पर ही लिया है कि क्या ये पॉसिबल है जो बात उनके ग्रंथ में लिखी गई है, यानी भविष्य मालिका में श्री अच्युतानंद दास जी ने 500 साल पहले बतलाई कि एक ऐसा समय इस पृथ्वी पर Kalyug में आएगा जब 7 दिनों तक अंधेरा छाया रहेगा, यानी सूर्योदय होगा ही नहीं, और उसके बाद जब सूर्योदय होगा तो सन ईस्ट से नहीं बल्कि वेस्ट से निकलेंगे। पहली बात। और दूसरी बात, 7 दिनों तक जब अंधेरा छाया रहेगा उसमें इंटरनेट भी नहीं रहेगा, यानी पूरी तरह से कामकाज ठप। अब सवाल ये उठता है, ये जो prediction उन्होंने भविष्य मालिका में लिखी है 500 साल पहले या 600 साल पहले, क्या वो बात इतनी जल्दी यानी 2023 में साबित होगी? आज इसी पर मेरे वीडियो में आप लोगों के साथ मैं ये चर्चा करने जा रही हूँ। मेरा ओपिनियन पहले मैं रखूंगी, फिर आप लोग कमेंट के माध्यम से अपना ओपिनियन दीजिएगा।
पिछले साल 2022 में कुछ घंटों के लिए सर्वर डाउन हो गया था और सर्वर डाउन होने की वजह से ऐसे नेटवर्क प्रॉब्लम आए कि लोगों ने ट्विटर को, फेसबुक को, यूट्यूब को बहुत सारे मेल्स भेज दिए। इतने सारे मेल्स भेजे गए कि क्यों हैंग हो रहा है, हम लोग के वीडियोस नहीं जा पा रहे हैं, हम लोग का कामकाज ठप हो रहा है। और तब नोटिफिकेशन लोगों तक पहुंचा कि हाँ, कुछ समय के लिए इसे बंद किया गया है, कारण हम लोग अपने सिस्टम को अपग्रेड कर रहे हैं। ये कुछ समय के लिए हुआ था, लेकिन उसी में पूरी दुनिया में अफरा तफरी मच गई और काफ़ी नुकसान हुआ था लोगों का, क्योंकि आज नौकरी हो या व्यवसाय, हर एक जगह हमें इंटरनेट की ज़रूरत पड़ती है। आप चाहे मोबाइल पर काम कर रहे हैं, लैपटॉप पर या कंप्यूटर पर, हर कोई हर समय इंटरनेट के बिना उस अपना जीवन सोच ही नहीं सकता। सुबह हम उठते हैं, सबसे पहले मैसेज चेक करते हैं, WhatsApp, Facebook, Twitter, social media, electronic media, आप कहीं पर भी जाइए, इंटरनेट के बिना किसी का भी कामकाज हो ही नहीं सकता। तो क्या ये पॉसिबल है? मेरे अकॉर्डिंग वो समय इतनी जल्दी नहीं आने वाला जब कंप्लीट डार्कनेस पृथ्वी पर सात दिनों तक छाया रहेगा, जैसा कि अच्युतानंद दास जी ने भविष्य मालिका में दावा किया है, उन्हें भविष्यवाणी की है। ये बात बिल्कुल सत्य है कि ऐसा होगा, लेकिन इतनी जल्दी नहीं होगा, ना ही इस डिकेड में होगा। ये भी मैं आपसे कह रही हूँ, इस डिकेड में भी ऐसा नहीं होने वाला, क्योंकि इस डिकेड के अंत में थर्ड वर्ल्ड वॉर भी होने वाला है। तो कुछ समय के लिए हो सकता है इंटरनेट से हमें पीछे हटना पड़े, यानी इंटरनेट का कनेक्शन ना रहे, एरर्स आए, ये सब भी बहुत सारे टेक्निकल प्रॉब्लम्स आए, क्योंकि थर्ड वर्ल्ड वॉर बहुत ही भयानक होने वाला है, ये सब कुछ होगा। लेकिन सात दिनों तक अंधेरा मुझे नहीं लगता 2023 में होगा या इस डिकेड में होगा, पहली बात। और दूसरी बात कि उन्होंने ये भी लिखा है कि जब सात दिनों तक कंप्लीट डार्कनेस होगा पृथ्वी पर, उसके बाद जब नया सवेरा होगा तो लोग पाएंगे कि सूरज पूरब से नहीं बल्कि पश्चिम से निकला है। डायरेक्शन सन का चेंज हो गया है। और इंटरनेट आगे के दिनों में धीरे-धीरे ये चीज़ें खत्म होंगी। यानी पहले जब इंटरनेट नहीं हुआ करता था तभी भी लोग अपना जीवन जी रहे थे, अपना सभी काम कर रहे थे, लोगों के जीवन में खुशहाली थी। लेकिन जैसे जैसे इस इंटरनेट ने लोगों के जीवन में प्रवेश किया तो इससे फ़ायदे तो बहुत होते हैं, लेकिन इसका नुकसान भी इंसान को बहुत झेलना पड़ता है। तो जिन चीज़ों से मानव जाति को नुकसान है, वो चीज़ें धीरे-धीरे ही सही लेकिन नष्ट कर दी जाएंगी। एक समय ऐसा आएगा कि इंसान बिना इंटरनेट के, बिना वाईफाई के, बिना मोबाइल के भी जीना सीख जाएगा। हो सकता है कि जैसे पहले लैंडलाइन हुआ करते थे वही सिस्टम फिर से एक बार आ जाए, या हो सकता है क्योंकि अगर मोबाइल रहेगा तो इंटरनेट ज़रूर रहेगा, सवाल ही नहीं है। तो इंटरनेट को अगर गायब करना है तो हो सकता है मोबाइल भी गायब हो, क्योंकि जब सतयुग था इस पृथ्वी पर, सतयुग में ना मोबाइल, ना इंटरनेट, ना टेलीफोन कनेक्शन, लेकिन फिर भी लोग जिंदा थे, खुशहाल जीवन व्यतीत करते थे। तो एक समय ऐसा इस पृथ्वी पर आएगा, ये बात सत्य है कि सात दिनों तक कंप्लीट डार्कनेस, सूर्योदय नहीं होगा, लोगों में अफरा तफरी रहेगी। उन्हीं सात दिनों में डिवाइन का असली गेम होगा और उसके बाद नया सवेरा पृथ्वी पर। इंटरनेट का काम भी बिल्कुल ठप पड़ जाएगा। लेकिन ये सब कुछ 2023 में होगा, मुझे इसकी पॉसिबिलिटी एक परसेंट क्या ज़ीरो परसेंट भी नहीं लगती। Thank you very much for watching my video.